Hello guys, welcome to abroad job with Sakshi. Guys, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं न्यूजीलैंड के जॉब्स के बारे में। गाइस, अभी न्यूजीलैंड में बहुत ही अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी निकली है और आप आराम से उन सारी जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गाइस, आपको पैकिंग हेल्पर की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, आपको फॉर्कलिफ्ट ड्राइवर की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, क्लीनर की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, ड्राइवर की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, स्टोर कीपर की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, आपको रूम अटेंडेंट की जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, आपको कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी। गाइस, और भी ऐसे ही बहुत सारी जॉब्स आपको अवेलेबल देखने के लिए मिल जाएंगी। गाइस, ये आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि अगर आप फिफ्थ पास हैं, टेंथ पास हैं तो भी आप आराम से इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप एज अ फ्रेशर हैं तो भी आप आराम से इन जॉब्स के लिए गाइस अप्लाई कर सकते हैं और न्यूजीलैंड जैसी कंट्रीज में जाकर के काम कर सकते हैं। इसीलिए गाइस, चलिए आगे वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगी कि कैसे आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या आपसे रिक्वायरमेंट मांगी जाएंगी, क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा, क्या क्या प्रोसेस है, ये सारी डिटेल मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। इसीलिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। गाइस, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि आज हम लोग न्यूजीलैंड के कुछ ऐसे जॉब्स के बारे में बात करने वाले हैं जिन जॉब्स में अगर आप एज अ फ्रेशर हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। गाइस, आपको किसी भी सेक्टर के लिए अप्लाई करना हो, जैसे हॉस्पिटैलिटी सेक्टर के लिए अप्लाई करना हो, कंस्ट्रक्शन सेक्टर के लिए अप्लाई करना हो या ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर के लिए अप्लाई करना हो, उसके लिए आपके पास उस फील्ड का एक प्रोफेशनल सीवी और cover letter होना चाहिए। सपोज अगर आप क्लीनर की जॉब को सेलेक्ट करते हैं और क्लीनर की जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास एक क्लीनर के लिए न्यूजीलैंड फॉर्मेट का सीवी और cover letter होना चाहिए। उसी को आप वहाँ के एम्प्लॉयर को सेंड करेंगे और तभी वो वहाँ के जो एम्प्लॉयर हैं आपके सीवी और cover letter को देख करके ही आपसे इंप्रेस्ड होंगे और आपका जॉब में सेलेक्ट होने का चांसेस बनेगा। इसीलिए गाइस, सबसे पहले आप अपना एक न्यूजीलैंड फॉर्मेट का सीवी और cover letter बनवा के तैयार करवा लीजिए। और गाइस, अगर आप हमारी हेल्प लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट करिए, हमारी टीम आपको एक प्रोफेशनल न्यूजीलैंड फॉर्मेट का सीवी और cover letter बना के प्रोवाइड करेगी। गाइस, आप जिस भी पोस्ट के लिए अपना सीवी और cover letter बनवाना चाहते हैं, आपको उस पर्टिकुलर पोस्ट का एक आपको प्रोफेशनल सीवी और cover letter बनवा करके हमारी टीम आपको प्रोवाइड करेगी। इसीलिए गाइस, देर मत करिए, जल्दी से सीवी और cover letter पहले बनवा करके तैयार करवा लीजिए। उसके बाद चलिए अब मैं आपको देर ना करते हुए लैपटॉप स्क्रीन पर लेकर के जाती हूँ और वहीं से पूरा प्रोसेस दिखाती हूँ कि आज हम लोग किस वेबसाइट के थ्रू इन सारी जॉब्स के लिए अप्लाई करेंगे और क्या क्या प्रोसेस है। तो गाइस, चलिए चलते हैं।
गाइस, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अभी हम लोग ट्रेडमी के ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है find your next job in New Zealand. यहाँ पर कीवर्ड का ऑप्शन दिया गया है, कैटेगरीज का ऑप्शन दिया गया है, लोकेशन है, ऑल डिस्ट्रिक्ट्स है। फिर यहाँ नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा तो देख सकते हैं we have a sixteen thousand job across New Zealand, मतलब सोलह हज़ार से ज़्यादा जॉब्स आपको न्यूजीलैंड में इस वाले वेबसाइट पर मिलेगी। गाइस, ऐसी ही वेबसाइट है सीक डॉट कॉम या जोरा डॉट कॉम, उस पर भी आपको बहुत सारी जॉब्स न्यूजीलैंड से रिलेटेड मिल जाएगी। लेकिन आज हम लोग बात करेंगे कि ट्रेडमी से आप लोग कैसे जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने कीवर्ड में क्लीनर लिखा है, क्लीनर लिख के जैसे ही सर्च किया गाइज यहाँ पर देख सकते हैं क्लीनर से रिलेटेड आपको जॉब्स देखने के लिए मिल गई हैं। यहाँ पे हाइजीन क्लीनर है, क्लीनर्स की जॉब है, नीचे की क्लीनर की जॉब है जो कि पाँच दिन पहले अपलोडेड हुई है। यहाँ पे कंपनीज भी दिखाया जा रहा है कि किस कंपनी में जॉब यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पे क्लीनर की जॉब है, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है twenty five to thirty dollar per hour आप कमा सकते हैं इस कंपनी में। तो मैंने इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर लोकेशन बताया गया है, जॉब टाइप यहाँ पे पार्ट टाइम लिखा हुआ है गाइस। तो रिक्वायरमेंट से ही आपको चेक करना है कि जॉब पार्ट टाइम है कि फुल टाइम है, क्या सैलरी मिल रही है, क्या काम करना होगा, यही सारी रिक्वायरमेंट में चेक करना है। अप्लाई नाउ पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, देख सकते हैं first name, last name, email address, phone number, CV को यहाँ पे अटैच करना है गाइज। सीवी बहुत ही मेन इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, तो आपको यहाँ पे सीवी अटैच करना है, cover letter को अटैच कर देना है, वेबसाइट से अदर डॉक्यूमेंट है जो भी आपके पास यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे उसको अटैच करते हुए सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। बस बहुत ही दो मिनट में आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अब मैं आपको बैक जा करके दिखाती हूँ दूसरी कंपनी में। आप देख सकते हैं सपोज़ आपको इस क्लीनर की जॉब के लिए अप्लाई करना है तो मैंने इस पर क्लिक किया है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर फुल टाइम है, वो पार्ट टाइम जॉब थी, ये फुल टाइम जॉब है। तो अगर आपको फुल टाइम करना है तो आप फुल टाइम वाली जॉब के लिए अप्लाई करिएगा, पार्ट टाइम वाली जॉब के लिए अप्लाई मत करिएगा। अप्लाई नाउ पे वही प्रोसेस मैंने क्लिक किया तो वही दिखा रहा है कि first name, last name, email address, phone number, CV को अटैच करना है, cover letter को पेस्ट करना है, ऐड अ मैसेज करना है और सबमिट एप्लीकेशन करके जॉब के लिए अप्लाई कर देना है। अब हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर इतनी सारी क्लीनर की जॉब है, तो आप अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग सेक्टर्स चूज़ कर सकते हैं, रिक्वायरमेंट्स चूज़ कर सकते हैं और उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं ड्राइवर की जॉब के लिए। ड्राइवर भी बहुत ही मोस्ट डिमांडिंग जॉब है गाइस न्यूजीलैंड में। मैंने इस पर बहुत सारी वीडियोज़ भी बनाई है। देख सकते हैं यहाँ पे ट्रक ड्राइवर की जॉब अवेलेबल है। यहाँ पे ट्रक ड्राइवर पे जैसे ही मैंने क्लिक किया है गाइस, देख सकते हैं लोकेशन में यहाँ पे नेल्सन है, फुल टाइम है, डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं कि क्या क्या आपसे काम करना होगा, कितना आपसे ड्राइविंग लाइसेंस मतलब किस चीज़ का मांगा जा रहा है। अप्लाई नाउ पे जैसे ही क्लिक किया मैंने, इस कंपनी के डायरेक्टली आप ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर आ गए हैं गाइस। ये भी बहुत अच्छा तरीका होता है। आप अगर कंपनी का नाम जान चुके हैं तो आप उसको डायरेक्टली गूगल पर सर्च करके उसके ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर जा करके डायरेक्टली उस कंपनी के वेबसाइट से भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर, यही सब कुछ आपसे यहाँ पर मांगा जा रहा है। तो मतलब बेसिक सा सिंपल सा मतलब आपको तरीका है गाइज यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई करने का। यहाँ पर देख सकते हैं नीचे अपलोड अ रेज्यूमे कर सकते हैं। अपलोड और रेज्यूमे करने के बाद आप यहाँ पर ये राइट हैंड साइड में देखेंगे अप्लाई नाउ का ऑप्शन है और अप्लाई नाउ पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसे ही गाइज आपको यहाँ पर और भी जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी। अब हम लोग बैक जा करके देखते हैं कि और कौन-कौन सी ड्राइवर से रिलेटेड आपको यहाँ पर जॉब्स देखने के लिए मिल रही हैं। तो गाइज जैसे ही मैंने बैक किया यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लास टू ड्राइवर की जॉब है, ड्राइवर की जॉब है, ड्राइवर की जॉब है, क्लास फाइव ड्राइवर की जॉब है, ड्राइवर की जॉब है। मतलब आपको ड्राइवर में भी इतनी सारी मतलब जॉब्स देखने के लिए मिल रही है, ट्रक ड्राइवर की इतनी सारी जॉब्स देखने के लिए मिल रही हैं। आप देख सकते हैं ये ड्राइवर की जॉब तेईस दिन पहले अपलोडेड हुई है, फुल टाइम है, परमानेंट है। देख सकते हैं successful applicant will be offered twenty five dollar per hour यहाँ पर लिखा हुआ है। थर्टी आवर पर वीक आपको काम करना होगा। न्यूजीलैंड का अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है या मतलब नहीं है तो आप बनवा सकते हैं। यही सारी कुछ रिक्वायरमेंट्स को चेक करते हुए अब आप ये सिंपल से एप्लीकेशन फॉर्म भरते हुए इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब गाइज अब हम लोग बात करते हैं दूसरे सेक्टर्स की जॉब के बारे में, क्योंकि यहाँ पर ड्राइवर की इतनी सारी जॉब्स है तो आप नेक्स्ट पेज पर भी जा करके ड्राइवर के और भी जॉब्स के लिए सर्च कर सकते हैं और रिक्वायरमेंट्स देख सकते हैं।
अब दूसरी जॉब की बात कर ली जाए तो गाइस कंस्ट्रक्शन सेक्टर बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर सेक्टर है। तो गाइस अब हम लोग देखेंगे कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर में कौन कौन से मतलब कि कैटेगरीज की जॉब्स अवेलेबल है। जैसे कि आप कंस्ट्रक्शन सेक्टर में देख सकते हैं यहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्कर की जॉब है गाइस, कंस्ट्रक्शन लेबरर की जॉब है, कंस्ट्रक्शन सर्वेयर की जॉब है, मैनेजर की जॉब है। गाइस ऐसे ही बहुत सारी और भी जॉब्स है जिन जॉब्स के लिए आप आराम से कीवर्ड के अकॉर्डिंग सर्च करके अप्लाई कर सकते हैं। गाइस न्यूजीलैंड के और भी बहुत सारी पॉपुलर वेबसाइट्स हैं जैसे कि सीक डॉट कॉम हो गया, इंडीड डॉट कॉम हो गया, जोरा डॉट कॉम हो गया। ये सारी ऑफिशियल वेबसाइट से भी आप न्यूजीलैंड की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो गाइज जैसा कि आपने देखा कि कितना सिंपल प्रोसेस है, आपको इस ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर आना है, उसके बाद आप इन सारी जॉब्स के लिए आराम से सर्च कर सकते हैं, यहीं से रिक्वायरमेंट्स चेक कर सकते हैं, स्किल्स चेक कर सकते हैं। सारे रिक्वायरमेंट्स चेक करने के बाद गाइज बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आपको यहीं से अपना रेज्यूमे और सीवी cover letter को सेंड करते हुए जॉब के लिए अप्लाई कर देना है। तो गाइज देर मत करिए, जल्दी से अपना एक न्यूजीलैंड फॉर्मेट का सीवी और cover letter बनवा के तैयार करवा लीजिए और इन वेबसाइट्स के थ्रू जॉब के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए। गाइज अगर आपको हमारी ये यूजफुल इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। गाइज अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata.